मूल रूप से जिस तरह बताया जा रहा था कि बाबा कई सालों से यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो उसको जानने के लिए हम लोग खुद यहाँ पर आ पहुँचे हुए। उस तारीख को उन्होंने अपनी जीभ काट के उस वहाँ के एक पत्थर में रख दी। पत्थर अब जिसने अब शिवलिंग का रूप ले लिया है। कहते हैं कि रात वात में कुछ जैसे एक से चार के बीच आंखें खोलते हैं, कुछ इसका, इसके बारे में कुछ।
उस समय मतलब ध्यान से बाहर रहते हैं और उस समय जितने भी भक्त श्रद्धालु आते हैं उस समय मिलते हैं बाबा जी से रात्रि एक से चार बजे तक।
आप 2003, ये 2004 की तस्वीरें हैं। इस तरह तस्वीरें जो डिस्क्राइब करती हैं उन कहानियों को, उन हकीकतों को। 2006, 2007 की तस्वीर है। सूर्य जिस तरह अपनी पूर्णतः परिक्रमा करता है, बिल्कुल वैसा ही हो रहा था। पृथ्वी अपनी धुरी जैसे तय करती है, बिल्कुल वैसी ही धुरी तय हो रही थी। लेकिन कुछ ऐसा घटा कि जो तस्वीर में नज़र आ रही है, ये फ़ोटो, ये वीडियो, इसने उस समय के इतिहास को थोड़ा बदल दिया। इस पूरे सार को समझाने के लिए सबसे पहले मैं इस चीज़ को समझा दूं कि इस वक्त मैं Raigarh से करीब एक गांव में हूं। कोसमनार एक गांव है और इसकी कहानी इस गांव से करीब कुछ किलोमीटर और आगे शुरू होती है। शुरू होती है उन्नीस सौ चौरासी के दशक से, शुरू होती है फरवरी के उन्नीस सौ अंठानवे सन से। मैं सीमांत हूँ और इस वक्त हम लोग रामायण उत्सव कवर करने आए हुए थे, तो हमें लगा कि हमें यहाँ आना चाहिए। और ये श्री सत्यनारायण बाबा जी हैं, बाबा धाम के नाम से जाने जाते हैं। यहाँ पर हर रोज़ कई श्रद्धालु आते हैं। एक कृषक परिवार दयानिधि और हसमंती साहू के घर एक लड़के का जन्म होता है। नाम रखा जाता है हलधर। आपकी और मेरी तरह सामान्य बालक, सामान्य सी पढ़ाई, सामान्य सी जीवन दिनचर्या, और बिल्कुल वैसा ही होता है जैसा कि हम लोग सामान्य जीवन में जीते हैं। लेकिन धीरे-धीरे जब उम्र बढ़ती है तो शिव भक्त के समीप होते जाते हैं, शिव के समीप होते जाते हैं। उन्हें ये महसूस हुआ कि भगवान शिव को लेकर के, अ, जिस तरह से उनकी आस्था बहुत वो लीन है, वो वाकई, अ, नज़र आ रही थी। धीरे-धीरे उन्होंने ये बातें अपने घर पे बताई। घर पे बताने से पहले उनके साथ वाकया ये हुआ था कि सात दिन करीब, सात दिन करीब उन्होंने अपने ही गांव के पास, डूमरपाली एक गांव है जहाँ पर वो जन्मे थे, और वहाँ से उन्होंने सात दिन तक एक शिव की आराधना में लीन हुए। सब वहाँ से आए तो गांव के लोगों को लगा कि ये वाकई भगवान में इतना लीन हो चुका है कि इसे ब्रह्म ज्ञान कुछ इस तरह से कहा जाए तो प्राप्त हो गया है।
माँ और दादी को अपनी कहानी बताते थे। माँ और दादी यकीन करती थी। धीरे धीरे गांव के लोग भी यकीन करने लगे। लेकिन 16 फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे ये वो तारीख और वो सन है जब इन सारे चीज़ों का, उन सारी दिनचर्याओं का इतिहास बदला। उन्नीस सौ अंठानवे सोलह फरवरी की वो तारीख जब हलधर, जिन्हें प्यार से सत्यम भी कहा जाता था, हमारे एक सहयोगी भी हैं, उनका नाम सत्यम है, आप लोग जानते होंगे, प्यार से सत्यम कहा जाता था। सत्यम एक दिन पढ़ने के लिए निकले थे स्कूल, लेकिन स्कूल के यूनिफॉर्म में निकले और वापस न स्कूल, वापस न स्कूल गए न घर गए। तो घर वाले थोड़ा सा चिंतित हुए। चिंतित होने के दौरान वो बाहर निकले खोजने के लिए, वो वहाँ नहीं मिले। धीरे धीरे जब वो वहाँ से आए, वहाँ से आने के बाद लोग बहुत जगह में उन्हें खोजने के लिए निकले, लेकिन जब नहीं मिले तो कहीं से पता चला कि एक खेतनुमा जगह है, बियावान है, वहाँ पर एक, वहाँ पर उन्होंने, वहाँ पर वो बैठे हुए हैं। उसके बाद वहाँ पर परिवारजन पहुँचे। परिवारजनों के पहुँचने के बाद भीड़ पहुँची, भीड़ के बाद श्रद्धालु पहुँचे, कारवां यहाँ से शुरू हुआ। कहा जाता है कि जब यहाँ पे वो बैठे, जब लीन हुए उस तारीख को, उन्होंने अपनी जीभ काट के उस वहाँ के एक पत्थर में रख दी। पत्थर अब जिसने अब शिवलिंग का रूप ले लिया है। जिस जगह पे वो बैठे थे, जो खेतनुमा एक बियाबान था, जो जिसने अब एक मंदिर का रूप ले लिया है। और तमाम सारे ऐसे रूप बदलते रहे, चाहे वो मंदिर के हों। कई बार आस्था पे भी सवाल उठते हैं। सवाल ये उठते हैं कि लोग हमेशा परीक्षा के लिए वहाँ पर आते थे उनके कि लोग कहते हैं कि यहाँ पर बैठे रहते हैं, लीन रहते हैं, उठते नहीं हैं। ये सवाल काफ़ी लोगों को परेशान करता था। तो वो वहाँ पर आकर के रुके रहते थे, बैठे रहते थे कि इनको देखा जाए, लेकिन वो इसमें कभी सफल नहीं हो पाए। तो हुआ कुछ यूँ था कि कामाख्या देवी मंदिर से एक बाबा आए थे। उन्होंने उन्होंने कुछ कुछ दिन यहाँ पर गुजारे और अपनी आंखों से वो सारी चीज़ देखी। देखने के बाद वो काफ़ी खुश हुए। खुश होने के बाद वो जो यहाँ यहाँ से वा, वापस गए तो उन्होंने जो ऊपर लिखा हुआ है श्री श्री 108, ये उपाधि उन्होंने ही दी थी। कामाख्या से जो बाबा आए थे उन्होंने ये उपाधि दी थी श्री श्री 108। और उसके बाद उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में पैदा होने वाला हलधर, जिसे प्यार से उसके माँ बाप सत्यम बोलते थे, उसने सत्यनारायण बाबा का एक रूप ले लिया, जिसे श्री श्री सत्यनारायण बाबा के नाम से जाना जाने लगा। खैरागढ़ अगर आप आएंगे तो खैरागढ़ से करीबन पाँच साढ़े पाँच किलोमीटर दूर ऑटो से हम लोग यहाँ पर आए हैं। यहाँ पर आने के बाद हमने वो तस्वीरें देखी, लोगों से बात की। अंदर पंडित जी हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, वो कुछ और क्या बताते हैं जानने की कोशिश करते हैं। ये हमारे chhattisgarh की मूल धरोहर है। कुछ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे जाननी चाहिए। जानने समझने के लिए हम लोग ज़मीनी हकीकतों को जानने के लिए ज़मीन पर उतरते हैं, इसलिए आज रायगढ़ की ज़मीन पर उतरा जाए।
मेरे साथ हेम सुंदर जी हैं, यहाँ के सेवक हैं मंदिर के। और कितने समय से हैं यहाँ पे?
मैं पिछले चार सालों से हूँ।
चार साल से हैं। कहानियाँ तो बहुत सारी हैं और कहानी यूट्यूब में भी है, कंटेंट में भी है, हमने सुनाई भी है।
जी।
उसके अलावा और क्या आ, कुछ चीज़ें हैं, कुछ क्या कुछ होता है वो कुछ बता सकते हैं आप? कहते हैं कि रात वात में कुछ जैसे एक से चार के बीच आंखें खोलते हैं, कुछ इसका इसके बारे में कुछ।
हाँ, उस उस समय मतलब ध्यान से बाहर रहते हैं और उस समय जितने भी भक्त श्रद्धालु आते हैं उस समय मिलते हैं बाबा जी से रात्रि एक से चार बजे तक।
अच्छा। हम्म। आप लोगों ने कभी देखा है?
हम लोग तो डेली देखते हैं।
अच्छा, आप लोग रुके रुके रहते हैं यहाँ पे। अच्छा, और क्या क्या कुछ कोई ऐसी घटना याद हो?
घटना मतलब जैसे कई लोग मतलब उनका जो भी मतलब समस्या रहता है या कुछ मनोकामना जिनका बाल बच्चा नहीं हो रहा है तो यहाँ आके बाबा जी का दर्शन करके बाबा जी से आशीर्वाद लेके उनका बाल बच्चा भी हो रहा है और जो भी समस्या होता है उनका निवारण भी होता है।
हम्म। हम्म। पूरा होता है?
हाँ, कई लोगों का तो हुआ है।
कहाँ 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 से आते हैं लोग यहाँ?
यहाँ तो मतलब विदेश विदेशों से भी आते हैं और इंडिया के हर कोने से आते हैं।
हम्म। हम्म। और कोई घटना याद हो?
और घटना वैसे तो आप साक्षात देख रहे हैं कि इतना तेज़ धूप में कोई आज तक मतलब ऐसे कोई तपस्या कोई तपस्वी बाबा नहीं होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
साक्षात यहीं इस कलयुग में देख पा रहे हैं कि बाबा जी चौबीस घंटा निरंतर वहीं खुले आसमान के नीचे खुला बदन तपस्या करते आ रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
चाहे धूप हो या ठंड हो या बरसात हो, अभी तो गर्मी का मौसम चल रहा है और भयंकर गर्मी है, मतलब दो मिनट कोई शांति से पूजा नहीं कर पाते हैं उस जगह पे।
हम्म। हम्म।
और बाबा जी निरंतर वहीं पच्चीस वर्षों से वहीं पे तपस्या करते आ रहे हैं।
पच्चीस वर्षों से। खाना वाना कुछ कैसे होता है?
खाना वाना कुछ नहीं लेते, जब इच्छा लगे तो जल लेते हैं।
जल लेते हैं।
हाँ,
और जैसे फल वल कुछ नहीं?
फल वल तो नहीं लेते कुछ।
अच्छा। कितने सेवक होंगे कुल टोटल यहाँ पे?
यहाँ पंद्रह सत्रह जने हैं।
रात भर रहते हैं यहाँ? तो रात में आप लोगों ने तो देखा ही होगा और लोगों ने?
रात में और लोगों ने भी देखा।
जैसे आम, जैसे आप लोग तो यहीं रहते हैं, जैसे आम लोग आते हैं वो रुकने का मतलब अपनी मंशा जाहिर करते हैं क्या क्या हम रुकना चाहते हैं यहाँ पे?
हाँ, यहाँ आधार कार्ड से एंट्री करवाते हैं कि हम लोग इतने जने रुक रहे हैं बोल के, तो उस हिसाब से उन लोगों के लिए खाना वाना व्यवस्था भी किया जाता है निःशुल्क।
अच्छा, खाना वाना निःशुल्क व्यवस्था किया जाता है।
हाँ, सब निःशुल्क है।
ओके, आगे चलते हैं, तस्वीरों में कुछ कहानियाँ हैं, कहानी को आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये फ्लैक्स है और श्री श्री सत्यनारायण बाबा जी की तपस्या उन्नीस सौ अंठानवे से अब तक। ये तब की तस्वीर है उन्नीस सौ अंठानवे की, जब वो बाल्यकाल बाल्यावस्था में थे और स्कूल की यूनिफॉर्म पहने हुए हैं, सफ़ेद ड्रेस पहने हुए हैं, यहाँ पे आए हुए थे। उसके बाद फिर ये उन्नीस सौ निन्यानवे ये तस्वीर है। उसके बाद दो हज़ार सन की ये तस्वीर है, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, ये दो हज़ार चार की तस्वीरें हैं। इस तरह तस्वीरें जो डिस्क्राइब करती हैं उन कहानियों को, उन हकीकतों को। दो हज़ार छः, दो हज़ार सात की तस्वीर है।
तो ये पूरे सन के हिसाब से ये तस्वीरें हैं और ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस किस तरह से कब से उन्होंने शुरुआत की और किस तरह से रूप बदला, समय बदला, रंग बदला, लेकिन बाबा वहीं के वहीं तटस्थ रहे। लगभग 25 साल के आसपास हो चुके हैं उन्नीस सौ अंठानवे से और अब तक जैसे कि हमने यहाँ के सेवक से बात की तो उन्होंने बताया कि वो जल लेते हैं सिर्फ, न फल लेते हैं, न किसी तरह का दूध, न कुछ ऐसा, सिर्फ जल लेते हैं। रात में एक से चार के बीच आँख खोलते हैं। जिनको यहाँ पे आना रहता है, जिनको अपनी आँखों से देखना है, वो बाकायदा आके यहाँ पर आधार कार्ड दे के एंट्री करवा सकते हैं। वहाँ पर इनके रुकने और खाने पीने की निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। तो ये आ, ये वो लिखावट है, तस्वीर है, तस्वीरों ने सारी चीज़ें जिक्र कर दिया है और इस जिक्र के साथ हम भी अपने पड़ाव पे चलते हैं वापस। जो तस्वीरें, जो किदवंतियाँ, जो कहानियाँ थी, उसको पिरोने के लिए, उसको जानने के लिए एक पत्रकार को जानने की इच्छा हमेशा रखनी चाहिए। वो जानने की इच्छा यहाँ पर आकर ख़त्म हुई, ख़त्म नहीं हुई है, यहाँ से और शुरुआत होती है। आगे की शुरुआत और नए खबरों से, नए तरीकों से करेंगे। देखते रहिए KPnews और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। खबरों के साथ साथ रोचक कहानियों, रोचक तथ्यों में भी हम आपको नई नई कहानियाँ दिखाते रहेंगे। शुक्रिया।